हेलो एवरीवन तोडे वी विल डिस्कूस यूर चैप्टर नमबर थर्ड सेडो और काली सो लेट्स स्टाट यूर चैप्टर एक्सरसाइज ओके येस देखे यहां हम पहले एक्स्प्लेनेशन कर चुके हैं येस आपकी फर्स जो एक्सरसाइज है लोग यहां फ्री ओप्शन्स दिये गए हैं आपको क्या करना है वन ओप्शन चूज करके राइट करना है ये देखे मैंने टिक भी लगा रखे हैं तो जो फर्स कोश्चन है बिटा उसको में क्या पूछा गया कि किसी की फैमली ने सड्टो को सेल्टर में छोड़ दिया था yas किसने छोड़ दिया था पैगी की जो फैमली थी उसने and the Sag delic! Sometimes that it was the Sag ने अपने आप से क्या कहा था कि ALergy that made Peg's eyes wet कि जो उसकी पैगी की आँखों में आसु क्यों आ गयए थे इलर्टी की वज़े से yes next है बिटा सबसे जो पहली फ्रेंट जो सैडो की बनी सैल्टर में उसका नेम क्या था कारली पहले कौन सी कैट को अडॉप्ट किया गया इशा बैल को कितने समय तक सैडो को और कारली को अडॉप्ट नहीं किया गया था एक साल तक अब देखे बैटा नीचे आपके कोशन आंसर है अगर आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो फरस्टली इस चैनल को सबस्क्राइब कर ले बैटा क्योंकि नेक्स वीडियो में मैं आपको इसके कोशन आंसर राइट करके सैंड करूंगी ओके ऐए विल नेक्स वीडियो ओके नेक्स एकसरसाइज यहां है बिटा आपकी exercise तो यहां कुछ आपके word दिये गए है vocabulary section है यह इसमें आपको यह word को choose करते हुए जो exercise है उसको fill करना है फर्स आपका दिया है best friend second दिया है companion, confident, met and acquaintance यहां इनके meaning दिये गए है best friend क्या होता है सभी को पता है ना जो first friend होता है आपका यह जो आपके सब से नजदीक होता है companion आपका साथी जिसके साथ आप ज़्यादा तर time spent करते हो confident एक ऐसा person जिसके साथ आप अपने secrets भी share कर लेते हो और mate आपका किसको friend को भी बोल सकते हो और आपका जो साथी होता है उसको भी इसी तरह से आपका जो है acquaintance भी है जो क्या है आपका जो close friend नहीं होता है आप देखे exercise जल्दी थोड़ा फासली करते हैं बेटा नहीं तो ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है आपकी सेड़ो एंड कारली रिमेंड यहां best friend आएगा आपका फर्स्ट में सेकिंड में आएगा आपका confident only mate and the companion in fourth में and fifth में आया आपका acquaintance after many months yes बेटा तो next exercise है आपकी इसमें idioms है यह आपको fill करने है a sorry side इसका meaning क्या है when something is in a bad state तो यह सारे यहां side में इसके meaning दिये है बट आपको यह यहां fill करना है नीचे जो आपकी भी exercise दी गई है अब चलिए fill करते हैं इसमें though the offer looks attractive at first sight क्या आएगा first में at first sight and second में आएगा caught sight of इसमें मैंने catch था तो according to your sentence क्या आप यहां second form करेंगे the boat yes man started his journey and soon lost sight of अब आजाए यह fourth में fourth में आएगा आपका yes the poor man's damaged us yes fourth में आएगा a sorry sight यहां आएगा आपका a sorry sight yes fifth में देखे आप to achieve success in life one should fifth में आ जाएगा आपका sight set once sight yes यहां fill कर सकते हैं आप sight on अब बच गया आपका last six six में आप करेंगे no and in sight no and in sight okay यह आपकी exercise हो गई done idioms का था बटा तो यह थोड़ा सा आप इस तरीके से fill कर ले ना next exercise देखे आप only you can look this exercise yes अब आपका देखे यह अकोर्डिंग यहां नम्बरिंग भी डाली हुई है don't worry तो यहां देखे नम्बरिंग के अकोर्डिंग अगर आप कैसे fill करोगे कुछ वर्ड दिये गए हैं यह और इनके पी ने आपको न्यू पैन दिया तो रोंग हो जाएगा अगर मैं कहूंँ दा बिग स्पाइडर दो जब बिग स्पाइडर थी उसने मुझे पैन दिया यह भी रोंग हो गया तो आपका according जो sense है बेटा किसकी जो sentence यहां दिये हो गया है उसके according ही आपको fill करना है तो first में आएगा आपका her friend क्या आएगा her friend yes देखिए and the second में आपका आएगा the big spider क्या आएगा the big spider yes the big spider and the third में आएगा the buzzing yes the buzzing b buzzing b क्या आएगा yes b u double z i and g buzzing और यह क्या आएगा आपका b fourth में आएगा my mother इन में आएगा आएगा my mother ओके अब आता है आपका मेरी मदर बहुत खुश थी जब मैंने उनकी मदद की fifth में आ जाएगा बेटा आपका आ डोक्टर क्या जाएगा आपका आ डोक्टर विजीटीड आवर स्कूल यस्टरडे फोर स्टूडेंट्स रूटीन चेक अप यह जो डोक्टर है उन्होंने कल विजीट की थी अमारे स्कूल में रूटीन चेक अप के लिए यह आप भी एक्सरसाइज है बेटा चूज इसमें क्या करना है अब देखे ता फ्लेग तो में क्या आएगा यहां आएगा बेटा ये अ फ्लरटर yes fluttered in the wind yes यह हो गया फर्स का यह predicate यह subject अब देखें next the dogs तो यहां आएगा आपका bard all night yes थर्ड में देखिए the pilot यहां जाएगा आपका landed the aircraft air yes craft safely यह आपका आजाएगा और फौर्ट में देखिए आपका watered yes watered the plants regularly हाना तो यहां आप क्या करेंगे regularly yes next देखिए फिफ्ट में has a long trunk has a long trunk तो यह हो गई आपकी exercise complete okay बेटा thanks next देखो आप इसमें आपको क्या करना है यहां write करना है but मैं आपको थोड़ा उसमें बता रहे हो आपको क्या करना है इसमें क्या करना है बेटा आपको punctuation करनी है the passes has been error in each line हर line में punctuation आपको write करना है देखिए यहां आपकी है once but आपको यहां better write करना है ऐसे मैं आपको only एक one line write करके दिखा रहे हूँ ऐसे once देखो आपको ओ क्या करना है capital फिर यहां आपको सारी line है write करनी तो यहां आपने क्या किया O को capital किया next चलते हैंगे once a mother got and her kid lived in a cave in a jungle जंगल यहां क्या लगा होगे आप full stop क्योंकि full stop के बाद new lines चूरू तो first letter capital O क्या करेंगे आप capital one day day के बाद क्या लगा होगे आप an elephant passed by their cave cave के बाद क्या है आपकी full stop the kid was afraid yes was afraid to see the elephant full stop यहां आपकी new line चूरू हो गई तो I क्या आएगा capital it said यहां यह ओलरेडी लगी है तो H आपको capital करना बेटा how H capital big that animal is यहां आपको exclamatory sign लगाना है it will eat us alive यहां भी आपको क्या करना है exclamation tree जो mark है वो put करना है what shall we do यह क्या है question है तो यहां आप क्या करोगे interrogative mark लगाओगे question mark should we get yes should we get out and run away यहां भी आप क्या करोगे question mark लगाओगे the mother goat said यहां कोमा relax relax के बाद भी आप क्या लगाओगे कोमा अब elephant का आप E capital करोगे don't eat meat full stop और यह जो दे है दे का T capital करेंगे get green leaves कोमा and glass के बाद भी कोमा आएगी आपकी sugar can and fruits okay बेटा thanks everyone और एक exercise आपकी only one है यह और देख लीजे आप आराम से फटा फट करवाते हैं बेटा ज़ादा लोग हूँ yes इसमें क्या करना है Sadow and Carly were adopted by Jenny and her brother okay यहां brother लिखो गया second में आएगा they lived in a वो कहां रहते थे cottage near the sea अब next है third आपका beach they went to the beach अब fourth में आपका आएगा यहां Sadow और next में आएगा आपका Carly fifth देखे आपका यहां क्या आजाएगा Jenny और यहां क्या आजाएगा Peggy okay thanks everyone